नमस्कार, आप देख रहे हैं city halchal आपकी आवाज़। North India group of colleges, Najibabad के सभागार में राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण लखनऊ एवं कार्यालय, जिला विधिक सेवा प्राधिकरण बिजनौर, तहसील नजीबाबाद के संयुक्त तत्वावधान में आवारा पशुओं की सुरक्षा हेतु एक जन जागरूकता साक्षरता शिविर का आयोजन किया गया। इस राष्ट्रीय अभियान के तहसील स्तरीय अध्यक्ष माननीय सिविल जज, जूनियर डिवीजन नजीबाबाद एवं सचिव माननीय तहसीलदार नजीबाबाद के मार्गदर्शन में आयोजित इस कार्यक्रम में समाज सेविका एवं पशुओं के प्रति अपनत्व रखने वाली श्रीमती अनुराधा माथुर और पशुओं की सुरक्षा हेतु इस कार्यक्रम की एम्बेसडर अवंतिका माथुर मुख्य वक्ता के रूप में उपस्थित रहीं। वक्ताओं ने डिजिटल माध्यम से विभिन्न स्लाइड्स द्वारा श्रोताओं को जागरूक करने वाले व्याख्यान दिए। श्रीमती अनुराधा माथुर ने बताया कि पशुओं के प्रति हम मानवीय व्यवहार करके पशुओं के प्रति अपने दायित्वों का निर्वहन करें। सड़क दुर्घटनाओं में घायल पशुओं की हमें अवश्य ही मदद करनी चाहिए। गली मोहल्ले के आवारा कुत्ते भी घरों तथा मोहल्लों की ऐसी ही रखवाली करते हैं, जैसे पालतू कुत्ते करते हैं। अतः हमारी संवेदनाएँ उनके प्रति भी सहज ही होनी चाहिए। मैंने स्वयं सैकड़ों आवारा कुत्तों, बिल्लियों, बंदरों और घोड़ों आदि को नया जीवन देने में मदद की है और ऐसा करके मुझे बहुत सुखद एहसास हुआ। आशा है कि आप भी ऐसा करेंगे। कार्यक्रम की मुख्य वक्ता अवंतिका माथुर ने भारतीय पशु कल्याण अधिनियम पर प्रकाश डालते हुए बेसहारा पशुओं को भोजन, पानी व आश्रय देने का आह्वान भी किया। उन्होंने बताया कि आवारा कुत्तों का समय समय पर टीकाकरण करके भी उनके जीवन को बचाया जा सकता है और मनुष्यों को उनसे होने वाले नुकसान को भी कम किया जा सकता है। यदि हम बेसहारा जानवरों के प्रति सहानुभूति रखेंगे तो निःसंदेह वे भी हमारे प्रति अपनत्व भरा व्यवहार अवश्य करेंगे। इस अवसर पर संस्थान के प्रबंध निदेशक श्री अवनीश अग्रवाल, श्रीमती पूनम अग्रवाल, कार्यकारी निर्देशक अभिनव अग्रवाल, श्रीमती अदिति अग्रवाल एवं लॉ कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर पी सी राम ने मुख्य वक्ताओं एवं अतिथियों का स्वागत पुष्प कुछ देकर किया। प्रबंध निदेशक श्री अवनीश अग्रवाल ने सभी वक्ताओं, अतिथियों एवं श्रोताओं का धन्यवाद ज्ञापित करते हुए कहा कि ऐसे जन जागरूकता कार्यक्रम विद्यार्थियों के जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आशा है कि संस्थान के विद्यार्थी एवं शिक्षक इस कार्यक्रम से लाभान्वित हुए होंगे। कार्यक्रम का सफल संचालन लॉ कॉलेज के सियाराम जी ने किया तथा कार्यक्रम को सफल बनाने में डॉक्टर लीलावती, डॉक्टर रामकिशोर सिंह, जसवंत सिंह, समसपाल सिंह गौतम, अनिल कुमार, रविकांत, रूपाली बालियान, संदीप सुमन और नीरज कुशवाहा आदि शिक्षक शिक्षिकाओं की भी महत्वपूर्ण भूमिका रही।